फिल्म जवान के लिए सुर्किया बटोर रहे शारुख खान ने इंदनो लगतार सोशल मीडिया पर अपने फैंस से बातचीत करते हुए उनके संपर्क में हैं वो जब अपने फैंस से जुड़े होते हैं तो लोगों ने उनसे सल्मान खान की आने वाली फिल्म टाइगर 3 पर सवाल पूछ डाला असल में सल्मान के फिल्म की एक जलत टाइगर का मेसेज नाम से एक रिलीज हुई थी इसके सुबे से सोशल मीडिया और सल्मान के फैंस के वीच चर्चा है अब शारुख खान जब ट्विटर पर आस्क में एनिटिंग सेशन कर रहे थे तो फैंस ने उनसे पूछा कि क्या आपने टाइगर का मेसेज देखा है इसके बाद शारुख खान ने टाइगर 3 के अंदर की जानकारी दे दी दरसल फैंस के सवाल का शारुख ने मज़िदार जबाब दिया उन्होंने कहा ये तो टीजर है पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त आपको बता दे कि शारुख यही नहीं रुके उन्होंने फैंस से कहा कि मैं अंदर की बात बता रहा हूँ ये फिल्म बहुत ही शानदार होगी हाँ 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 लाइक एक लाफिंग इमोजिवा पे लगा हुआ था साथी शारुक के इस बाद से चाफ है कि इस फिल्म को भी अपनी दूसरी फिल्मों की तरह प्रमोट करने जा रहे और लेकनिया है कि ये फिल्म सफल कुना शारुक के लिए भी माइने रखता है क्यूकि इसमें वो कैम्यो रोल निभा रहे है सल्मान खान उनकी पठान में कैमियो करते हुए नजर आये थे खास बात ये है कि निर्माताओं ने इसके बाद टाइगर और पठान की कहानी को मिला कर टाइगर वर्शिस पठान फिल्म की तैयारी कर ली है जो अगले साल शूट होने वाली है अब ये तो साफ है कि टाइगर और पठान मिलकर एक फ्रेंचाइजी बनेंगे और दोनों फिल्मों का दर्शकों को पसंद आना जरूरी है एक और यूजर ने भी शारुक से पूचा कि टाइगर 3 का टीजर क्या आपने देखा है तब उन्होंने कहा कि टाइगर 3 बहुत बढ़िया लग रहा है भाई तो भाई है बहुत पसंद आया भई आपको बता देए कि टाइगर 3 में कैटरीना कैफ और इमरान हाश में भी हैं फिल्म दिवाली पर हिंदी, तमिल और तेलिकू भाषाओं में रिलीज होने वाली है टाइगर 3 की रिलीज के बाद प्रोड्यूसर इस साल नवंबर के टाइगर वर्सेज पठान का काम शुरू करने वाले हैं तो इसे लाइक, शेर, कॉमेंट, सब्सक्राइब जरूर करें साथी जो बेल आइकन है उसे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूले ताकि इन फ्यूचर हम कोई भी वीडियो अप्लूट करें उसका नोटिफिकिशन आप तक आसानी से पहुँच जाए और आप हमारे वीडियो उसको आसानी से देख सके